हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं आप अच्छे होंगे और आपका तैयारी अच्छा चल रहा होगा। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे, ये Agniveer के लिए ये practice set आया हुआ है और इसमें जो भी आपका सिलेबस है उस पर आधारित इसमें क्वेश्चन दिया गया। और ये क्राउन पब्लिकेशन का, ये बहुत अच्छा पब्लिकेशन होता है। इसमें जो भी क्वेश्चन दिया होता है वो बहुत अच्छे सिलेबस पैटर्न पे आधारित होता है। तो ये किसके लिए? तो ये भारतीय थल सेना के लिए है और मैं आपको आगे भी दिखा देता हूँ। देखिए इसमें जो दिया गया है ये जो होगा आपका किसके लिए कि सामान्य प्रवेश परीक्षा के लिए होगा और इसमें 40 practice set दिया गया। अगर ये आप पूरा लगा लेते हैं तो आपका तैयारी अच्छा हो जाएगा, ठीक है। इसमें हम आपको दिखा देते कि क्या-क्या दिया गया है। जैसे कि आपका सिलेबस में है कि जनरल नॉलेज यानी कि सामान्य जागरूकता है, उसके बाद सामान्य विज्ञान है यानी कि जनरल साइंस है, उसके बाद गणित है और फिर रीजनिंग है। तो ये सभी मिला करके आपका एक सेट में 50 क्वेश्चन जैसे आपका एग्जाम में पूछा जाएगा उसी तरह से इसमें दिया हुआ है। और इसका हम लोग आज सॉल्यूशन देखेंगे। ये सेट नंबर आपका पहला है। इसी तरह से आपका चालीसों सेट खत्म कराएंगे इसमें और बहुत अच्छे से सॉल्यूशन के साथ जो भी मैथ रीजनिंग है वो सभी को अच्छे से सॉल्यूशन हम आपको देंगे। आप देखते रहिए, आपका तैयारी इससे बहुत अच्छा हो जाएगा। चलिए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। देखिए ये है आपका practice set 1 और इसका पहला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। थोड़ा सा इसको बड़ा कर लेते हैं ताकि अच्छा से आपको दिख सके, ठीक है। अब आपको दिख रहा होगा। चलिए देखिए पहला क्वेश्चन जो है क्या कह रहा है कि गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था। तो गौतम बुद्ध का जो जन्म हुआ था इसके लिए आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, लुम्बिनी में हुआ था और ये नेपाल में पड़ता है। जबकि इनका जो मृत्यु हुआ था वो कहाँ पे हुआ था, तो कुशीनगर में, उत्तर प्रदेश में हुआ था। तो ये दोनों क्वेश्चन आपको क्लियर रखना है। उसके बाद गौतम बुद्ध को जो ज्ञान के प्राप्त हुआ था ये बोधगया में हुआ था और ये पहला उपदेश दिए थे ये सारनाथ में दिए थे। तो आपको यहाँ से एक क्वेश्चन से चार याद रखना है। क्या कि इनका जन्म लुम्बिनी में हुआ था, इनका मृत्यु कहाँ, कुशीनगर उत्तर प्रदेश में हुआ था, इनको ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुआ था, तो बोधगया बिहार में हुआ था। और ये पहला उपदेश कहाँ, मतलब कहाँ दिए थे, तो सारनाथ में दिए थे। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। देखिए आपका क्वेश्चन नंबर 2 है, कड़ा शिक्षा के मौलिक अधिकार किस संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया? तो इसको छियासीवां संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया। और कब जोड़ा गया, तो इसको 2003 में जोड़ा गया, ये भी आपको याद रखना। उसके बाद इसको किस आर्टिकल में रखा गया, तो 21 के ए में या 21 के क में आप बोल सकते हैं, इसमें इसको रखा गया। और इसमें ये बात कहा गया कि जैसे कि 6 वर्ष से लेकर के और 14 वर्ष तक के जो बच्चा होगा उसके लिए निःशुल्क शिक्षा की व्यवस्था की जानी चाहिए। एक और क्वेश्चन आपको यहाँ से याद रखना है कि आर्टिकल 45 यानी कि अनुच्छेद 45 में ये दिया गया है कि जैसे कि 0 से लेकर के और 6 वर्ष तक के जो बच्चा होगा, जो गांव में आंगनबाड़ी ये सब होता है, उसमें इसको निःशुल्क शिक्षा दिया जाना चाहिए। तो आपको दोनों क्वेश्चन याद रखना है, ठीक है।
पहली बात कि शिक्षा का मौलिक अधिकार जो है कि संविधान संशोधन के द्वारा मतलब पारित किया गया, तो छियासीवां संविधान संशोधन वर्ष 2002 होगा, यहाँ तीन नहीं होगा, इसको दो कर लीजिएगा, ठीक है। वर्ष आपका 2002 हो जाएगा। उसके बाद क्या है कि इसको आर्टिकल कौन में रखा गया, तो इक्कीस के ए में रखा गया अनुच्छेद में। उसके बाद इसमें कहा गया कि यानी कि छः वर्ष से लेकर के और चौदह वर्ष के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा दिया जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला आपका तीन नंबर क्वेश्चन है, हम सभी आपको एक्सप्लेनेशन के साथ बताएंगे। ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना किस मुगल शासक के शासनकाल में हुआ था? तो इसका जो ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुआ था ये आपका इकतीस इकतीस दिसंबर इकतीस दिसंबर 1600 ईस्वी को हुआ था, ठीक है। तो 1600 ईस्वी के समय में भारत में किसका शासन था? तो अकबर का शासन था। अकबर कब तक रहे थे? तो 1605 ईस्वी तक अकबर रहा था, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि 1600 में अगर स्थापना हुआ कंपनी को तो उस समय में भारत में किसका शासन था? तो अकबर के शासन था। अगला क्वेश्चन देखिए, जबकि जो पहला मतलब जो ईस्ट इंडिया कंपनी से अंग्रेज जो पहला पहुँचे थे भारत, वो जहांगीर के शासनकाल में पहुंचे थे, क्योंकि जब तक ये आए थे कंपनी की स्थापना तो 1600 में हो गया था, लेकिन जब तक वो भारत पहुंचे थे तब तक यहाँ पे आ, मतलब अकबर के समय जो है वो समाप्त हो गया था। किसका आ गया था? तो जहांगीर का आ गया था। अगला देखिए, अगला जो है आपका चार नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भारत की भारत की आज़ादी के बाद भारत में कितने बार वित्त आपात लागू हुआ है, ठीक है। तो कितने बार वित्त आपात लागू हुआ है? तो देखिए आज़ादी के बाद एक बार भी वित्तीय आपात नहीं लागू हुआ है, तो ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। यहाँ से आपको तीन चीज़ें याद रखना है, क्या? एक तो होता है आर्टिकल तीन सौ बावन होता है, एक आपका तीन सौ छप्पन होता है और एक आपका तीन सौ साठ होता है। अगर आपातकाल या इमरजेंसी या ये सबसे क्वेश्चन आता है तो आपका यही तीनों से क्वेश्चन मिलता है, ठीक है। तीन सौ बावन में क्या लिखा गया है? तो जैसे इसमें नेशनल इमरजेंसी मतलब राष्ट्रीय आपात, अगर आपको बात करें राष्ट्रीय यानी कि राष्ट्रीय आपात की बात करें तो ये इसमें लिखा गया है, ठीक है। उसके बाद अगर बात करें जैसे कि राष्ट्रपति शासन जो राज्य में लगता है तो इसमें है आपका क्या, तो राष्ट्रपति शासन है, ठीक है। उसके बाद तीन सौ साठ में क्या है, तो इसमें आपका वित्तीय आपात के बारे में दिया, क्या वित्तीय आपात के बारे में, तो आपको तीनों याद रखना है। तीन सौ बावन में क्या है, तो यानी कि इसमें है आपका राष्ट्रीय आपात यानी कि नेशनल इमरजेंसी। उसके बाद तीन सौ छप्पन में क्या है, तो ये आपका मतलब राष्ट्रपति शासन है जो राज्य में लगाया जाता है। उसके बाद तीन सौ साठ में क्या है, तो वित्तीय आपात है। तो ये तीनों क्वेश्चन को आपको याद रखना है। अभी तक जो है वित्तीय आपात एक बार भी भारत में नहीं लगा है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है आपका पाँच नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि सत्यमेव जयते भारत का आदर्श वाक्य है, तो बात सही है। इसको किस उपनिषद से लिया गया, तो इसको मुंडको उपनिषद से लिया गया, और किस वेद में, तो ये आपका अथर्ववेद में है। तो ये सभी बातें आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका छः नंबर क्वेश्चन है, कह रहा है कि भारत का सर्वोच्च सैनिक सम्मान जो है कौन सा है। तो भारत का सैनिक सम्मान पूछ रहा है, इस बात को आपको ध्यान रखना है। सर्वोच्च जो सैनिक सम्मान होता है ये आपका परमवीर चक्र होता है, जबकि आपका सर्वोच्च असैनिक सम्मान पूछा रहता है जो सैनिक से संबंधित नहीं है, तब होता है आपका भारत रत्न। भारत रत्न जो है आपका असैनिक असैनिक के लिए सर्वोच्च सम्मान है, जबकि सैनिक के लिए परमवीर चक्र है। जबकि शांति के क्षेत्र में दिए जाने वाला अवार्ड कौन सा है, तो ये है आपका अशोक चक्र, ठीक है।
ये शांति के लिए दिया जाता है। महात्मा गांधी शांति पुरस्कार भी शांति के लिए दिया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला आपका सात नंबर क्वेश्चन है, कह रहा है कि भारतीय संविधान के किस भाग में नीति निर्देशक सिद्धांत का वर्णन किया गया है। ठीक है, नीति निर्देशक का जो वर्णन किया गया ये आपका भाग चार में है, जबकि भाग दो में क्या है तो इसमें आपका नागरिकता के बारे में दिया गया है, नागरिकता, नागरिकता के बारे में दिया गया। भाग तीन में आपका क्या है तो इसमें आपका मौलिक अधिकार क्या है, आपका मौलिक, मौलिक अधिकार के बारे में यहाँ पे दिया गया आपका मौलिक अधिकार। भाग पाँच में क्या है तो इसमें यूनियन सरकार के बारे में यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट के बारे में दिया गया। तो आपसे जनरली यह तीनों भाग पूछा जाता है, भाग दो, तीन और चार पूछा जाता है। दो में क्या है नागरिकता है, तीन में क्या है आपका तो मौलिक अधिकार है, चार में क्या है तो चार में जो है आपका डीपीएसपी है यानी कि directive principle of state policy, जिसको हिंदी में आप नीति निर्देशक सिद्धांत कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला आपका आठ नंबर क्वेश्चन है, क्या कह रहा है कि समुद्री मार्ग से भारत, भारत को खोज सर्वप्रथम किस देश के नाविक ने किया था। तो सबसे पहले भारत में जो समुद्री रास्ते से आया था वो पुर्तगाली यात्री आए थे, वास्को डी गामा आए थे। और ये कब आए थे तो चौदह सौ अंठानवे में वास्को डी गामा भारत आए थे और ये समुद्री रास्ता से आए थे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला जो आपका क्वेश्चन है नौ नंबर कह रहा है कि भाखड़ा नंगल बहुउद्देशीय परियोजना किस नदी पे है। तो ये भाखड़ा नंगल जो ये आपका सतलज नदी पे है और ये पंजाब साइड में पड़ता है। तो ये बातें आपको याद रखना है। अगला जो क्वेश्चन है आपका दस नंबर कह रहा है कि दक्षिण भारत मंदिर को वास्तुकला की मुख्य विशेषता क्या है। तो यहाँ के जो वास्तुकला का मुख्य विशेषता है वो गोपुरम होता है। हम आपको ऑप्शन में दिखा देते हैं, यहाँ पे देखिए ये आपका दस नंबर क्वेश्चन था ना, ये देखिए यहाँ इसका आंसर क्या हो जाएगा तो ऑप्शन सी हो जाएगा। यहाँ पे जो विशेषता होता है क्या होता है, गोपुरम होता है, ये मंदिर का एक मतलब विशेषता है। अगला जो आपका क्वेश्चन है ये क्वेश्चन नंबर आपका ग्यारह है, क्या कह रहा है कि किस राजवंश के शासकों के पास शक्तिशाली नौसेना था। तो नौसेना किसके पास था तो चोलों के पास जो था ये शक्तिशाली नौसेना था। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला जो आपका क्वेश्चन है ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है डिफेंस एग्जाम के लिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। देखिए क्या कह रहा है कि star streak star streak air defence system के संदर्भ में भारत ने हाल ही में किस देश के साथ समझौता किया। तो बहुत सारा ऐसा डिफेंस डील है जो भारत ने इजराइल के साथ किया। जैसे ड्रोन से रिलेटेड अगर कोई भी क्वेश्चन है तो भारत ने इजराइल के साथ ही ये समझौता किया है, ठीक है। और जो बड़ा बड़ा मिसाइल है, एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है, वैसा मिसाइल के लिए किससे, तो रूस से समझौता किया। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। जैसे एस फोर हंड्रेड पूछेगा किससे लिया गया तो वो रूस से लिया गया। अगला देखिए, अगला जो आपका क्वेश्चन है तेरह नंबर क्या कह रहा है कि पर्सिया, पर्सिया किस देश का पुराना नाम है, तो ये ईरान का जो पुराना नाम है क्या है, तो पर्सिया ईरान का पुराना नाम है। अगला क्वेश्चन जो आपका चौदह नंबर है कह रहा है कि राष्ट्रीय युद्ध स्मारक पर डिजिटल अपील को बढ़ावा देने की परियोजना को पूरा करने के लिए किस संगठन किस संगठन को चुना, यानी कि चुना गया है? तो मतलब क्या है, डिजिटल जो स्मारक है उसको डिजिटल मतलब जो राष्ट्रीय स्मारक है ना, उस पर क्या है कि डिजिटल अपील के लिए जो बढ़ावा दिया जाएगा, तो कौन सा संगठन है या कंपनी है जिसको भारत सरकार ने चुना है? तो इसका आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड, यानी कि बेल की, बेल के द्वारा उस पर जो है मतलब सब कुछ डिजिटल डिजिटलाइजेशन किया जाएगा। तो आपको क्या याद रखना है, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड को चुना गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला जो आपका क्वेश्चन है पंद्रह नंबर, ये क्या कह रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस कब मनाया जाता है? तो ये दो अक्टूबर को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस दो अक्टूबर को मनाया जाता है, मतलब इसका मकसद ये होता है कि कहीं भी हिंसात्मक कोई घटना नहीं होना चाहिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला जो है आपका सोलह नंबर क्वेश्चन, ये कह रहा है क्या कि पुष्प किसका रूपांतरण है? तो पुष्प जो होता है ये आपका प्रांकुर का रूपांतरण होता है, जो फूल होता है ना किसका, तो प्रांकुर का रूपांतरण होता है, ठीक है। चलिए अगला देखिए, अगला जो आपका क्वेश्चन है ये सत्रह नंबर, क्या कह रहा है सत्रह नंबर क्वेश्चन कि कोशिका में ऊर्जा का संचयन, ऊर्जा का संचित रहती है, तो कोशिका में जो ऊर्जा जो रहता है वो किस फॉर्मेट में रहता है ये आपसे पूछा जा रहा है। तो ये एटीपी के फॉर्म में कोशिका में ऊर्जा रहता है, ठीक है। इसका फुल फॉर्म भी एग्जाम में पूछा जाता है, तो इसका फुल फॉर्म होता है एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट होता है। क्या होता है? एडिनो, एडिनोसाइन, आप इसको लिख लीजिए कहीं पे, एडिनोसाइन ट्राई, ट्राइफॉस्फेट, ट्राइफॉस्फेट होता है। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट इसका फुल फॉर्म होता है एटीपी का। इसी फॉर्मेट में ऊर्जा जो है कोशिका में रहता है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला आपका अठारह नंबर है कि ओजोन परत किस मंडल में पाई जाती है? तो ओजोन परत जो है आपका समताप मंडल में मैक्सिमम पाया जाता है, जबकि थोड़ा सा क्षोभ मंडल में भी होता है, लेकिन यहाँ पे मेजोरिटी की बात चल रहा है तो ये समताप मंडल में ज़्यादा से ज़्यादा पाया जाता है। अगला ओजोन दिवस कब मनाते हैं, एग्जाम में पूछा जाता है, तो सोलह सितंबर को, सोलह सितंबर को ओजोन दिवस मनाया जाता है, ठीक है। दोस्तों आप चैनल पे एक बार विजिट कीजिए, वहाँ बहुत सारे छोटे छोटे अच्छे अच्छे वीडियो डाले, उसको आप देखिए, वहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएगा। जैसे कि पर्यावरण से रिलेटेड वीडियो डाल दिए हैं, ठीक है, और भी बहुत सारा वीडियो आने वाला है। देखिए अगला आपका उन्नीस नंबर क्वेश्चन है कि मानव शरीर में जल की मात्रा होती है, तो मानव शरीर में जल की मात्रा होता है ये आपका साठ से लेकर के और सत्तर प्रतिशत तक होगा, तो ऑप्शन आपका कौन सा हो जाएगा, तो ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला जो आपका क्वेश्चन है ये बीस नंबर है, ठीक है। देखिए बीस नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि प्रोटीन का संश्लेषण होता है, प्रोटीन का संश्लेषण कहाँ होता है, तो ये आपका राइबोसोम में प्रोटीन का संश्लेषण होता है, तो ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला आपका क्वेश्चन है इक्कीस नंबर कह रहा है कि परमाणु बम किस अभिक्रिया पर आधारित है। तो परमाणु बम जो आधारित होता है, यहाँ पे ध्यान रखिए, देखिए जैसे कि आपका परमाणु बम जब भी आंसर में आएगा तो किस पे आधारित होता है, तो नाभिकीय विखंडन पे। मतलब क्या, एक बड़ा नाभिक टूट करके और छोटे छोटे नाभिक में बनता है, तो हम इसको क्या बोलते हैं, नाभिकीय विखंडन बोलते हैं, जो परमाणु बम होता है। जबकि नाभिकीय संलयन, जैसे कि आपका हाइड्रोजन बम पूछे, हाइड्रोजन हाइड्रोजन बम के बारे में अगर पूछे आपसे तो ये हो जाता है नाभिकीय संलयन पे। इसमें क्या होता है कि जैसे कि दो छोटे छोटे नाभिक जुड़ करके एक बड़े नाभिक बनाता है, तो इसको क्या बोलते हैं, हाइड्रोजन संलयन। तो आपको दोनों याद रखना है। हाइड्रोजन बम पूछे किस पे, तो नाभिकीय विखंडन पे, जिसका आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। जबकि आपसे नाभिकीय संलयन पे पूछे तो ये हाइड्रोजन बम जो होता है नाभिकीय संलयन पे आधारित होता है। और जो हमें सन से जो ऊर्जा मिलता है तो सन के अंदर भी नाभिकीय संलयन होता है। आपको ऐसे याद रखना है कि हाइड्रोजन बम जो होता है ये बहुत ज़्यादा डेंजर होता है और यानी कि परमाणु बम के तुलना में, ठीक है, एटम बम के तुलना में। तो यहाँ पे क्या होता है, विखंडन होता है, जबकि यहाँ पे सनलाइन होता है। जो काम सन के अंदर होता है वही काम कहाँ होता है, तो हाइड्रोजन बम में भी वही काम होता है। तो ये दोनों क्वेश्चन को आपको अच्छे से याद रखना है, या कहीं पे लिख लीजिए या शॉर्ट स्क्रीन ले लीजिए। अगला देखिए, अगला आपका बाईस नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है कि चौदह यानी कि उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ अड़तालीस में गठित परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो परमाणु ऊर्जा आयोग के जो अध्यक्ष थे, इसका आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, होमी जहांगीर भाभा थे, ये परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष थे। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला जो है आपका तेईस नंबर क्वेश्चन, ये क्या कह रहा है कि यानी कि भारत का पहला परमाणु रिएक्टर, भारत का जो पहला परमाणु रिएक्टर है ये अप्सरा है। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारत का पहला परमाणु रिएक्टर कौन है, तो अप्सरा, ठीक है। उसके बाद ये कहाँ स्थित था, तो ये कहाँ स्थित है, तो ये आपका ट्राम्बे हो जाएगा। और ये ट्राम्बे कहाँ पड़ता है, तो ये आपका मुंबई में पड़ता है। कहाँ पे पड़ता है, मुंबई में पड़ता है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला जो आपका चौबीस नंबर क्वेश्चन है, ये कह रहा है कि एक बार कितने के बराबर होता है, तो ये होता है टेन टू दी पावर, ये ये मतलब एक बार जो होता है ना, ये दस के पावर पाँच पास्कल के बराबर होता है, एक बार बराबर, ठीक है। लेकिन यहाँ ऑप्शन में सभी गलत दिया गया है, तो आप इसको चार के जगह पाँच कर लीजिए, तब आपका सही हो जाएगा। अगर क्वेश्चन में कहीं कोई त्रुटि रहता है तो पहले हम उसको पूरा अच्छे से चेक करते हैं, उसके बाद हम आपको बताते हैं, ताकि आपको कोई गलत इन्फॉर्मेशन ना मिले। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, अगर आपको अच्छा लग रहा है तो एक लाइक और शेयर जरूर करिए, क्योंकि थोड़ा सा व्यू बढ़ेगा तो हम आपको जल्दी से जल्दी पूरे सेट करवा देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए अगला आपका पच्चीस नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है कि मलेरिया रोग प्रभावित करता है, किसको प्रभावित करता है, तो ये आपका प्लीहा को प्रभावित करता है, और ये क्वेश्चन आपका साइंस से हो गया। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला जो आपका छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को हम आपको पूरे कंसेप्ट से समझा देते हैं, समझ लीजिए, ताकि आज के बाद कोई भी दिक्कत आपको नहीं रह जाएगा। इसका यूनिट पूछा जाता है हमेशा, इसका वैल्यू पूछा जाता है। सबसे पहले बात देखिए, जैसे कि ये ब्रह्मांड है, मतलब कहीं भी अगर दो पार्टिकल है तो उसके बीच में, दोनों के बीच में कुछ ना कुछ फोर्स लग रहा होगा। तो फोर्स कितना लगता है, तो जी इंटू में एम वन एम टू बटे में कितना होता है, तो आर स्क्वायर. सपोज कीजिए कि कोई एक वस्तु आपका यहाँ रखा हुआ है और दूसरा वस्तु यहाँ, इस दोनों के बीच की दूरी जो है ये आपका आर है और ये आपका एम वन है और ये आपका एम टू है, तो इस दोनों के बीच में जो फोर्स लगेगा यही लगेगा, ठीक है। तो आपको क्या जी का यूनिट पूछ रहा है, आप फोर्स का यूनिट तो जानते ही हैं क्या होता है कि न्यूटन होता है, ठीक है। और दूरी का यूनिट क्या होता है, तो मीटर, और मीटर में स्क्वायर लगा है तो मतलब ये मीटर स्क्वायर हो गया। अब बट्टे में यहाँ देखिए एक गो मास है और दो गो मास है, तो मतलब मास का केजी से डिनोट करते हैं तो केजी का होल स्क्वायर इजकल टू में क्या हो गया, तो आपका जी हो गया। तो आपका इसका यूनिट जो जी का हो जाएगा क्या हो जाएगा, newton metre square K G square. तो देख लीजिए यहाँ पे कहाँ है, तो newton metre square K G square, तो मतलब आपका ऑप्शन तो सी हो जाएगा।
इस क्वेश्चन का आंसर। लेकिन आपको ध्यान क्या रखना है, जैसे कि ये जी का वैल्यू कितना होता है तो six point six seven into ten to the power minus eleven, और यूनिट क्या हो जाएगा तो यही यूनिट हो जाएगा, यानी क्या हो जाएगा तो newton metre square पर के जी स्क्वायर हो जाएगा। और इस जी का खोज किसके द्वारा किया गया था तो हेनरी कैवेंडिश के द्वारा, कैवेंडिश, कैवेंडिश के द्वारा इसका खोज किया गया था। ये भी आपको याद रखना है क्योंकि ये सभी क्वेश्चन एग्जाम में बनता है, मतलब एक क्वेश्चन से हम आपको चार क्वेश्चन बताएं। अगला क्वेश्चन देखिए, मतलब आप पचास क्वेश्चन यहाँ से देखिएगा ना तो आप ऐसा मानिए कि आपको सौ क्वेश्चन के बराबर बेनिफिट होगा। देखिए, और आपके सिलेबस में पचास क्वेश्चन है, मतलब एक क्वेश्चन एक सेट आप अगर देख लेते तो आप सौ क्वेश्चन बना लिए। देखिए आपका सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है कि प्रकाश का वेग जो है सर्वाधिक कि, अ, मतलब सर्वप्रथम किसने मापा था? तो प्रकाश का वेग जो है सर्वप्रथम रोमर के द्वारा मापा गया था और इसका आंसर क्या हो जाएगा तो रोमर हो जाएगा, ठीक है। जबकि कॉपरनिकस के द्वारा सौर मंडल के खोज जो है किसके द्वारा, तो कॉपरनिकस के द्वारा किया गया था। न्यूटन के द्वारा गति के नियम दिया गया था, जैसे क्या होगा पहला हो गया, दूसरा हो गया, तीसरा हो गया। पहला क्या कहता है तो जड़त्व के नियम के बराबर होता है गति का जो पहला नियम होता है, ठीक है। तो ये सब क्वेश्चन भी आगे आएगा तो और भी डिस्कस करेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला आपका कि ध्वनि का वेग जो होता है अधिकतम किस में होता है? तो ध्वनि का वेग जो होता है अधिकतम ये किस में होता है? तो आपका ठोस में होता है। किस में? ठोस में। तो देखिए यहाँ पे वायु ठोस है क्या? तो नहीं। जल ठोस है तो नहीं। निर्वात ठोस है तो नहीं। तो ठोस कौन सा हो जाएगा? स्टील जो है ये ठोस होता है। तो ध्वनि का वेग अधिकतम किस में होता है? तो स्टील में होता है। लेकिन यहीं पर अगर आपको प्रकाश, प्रकाश का वेग पूछा रहता है अधिकतम किस में होता है, तो ये आपका निर्वात में होता है, तो इसके लिए ऑप्शन कौन हो जाता है? तो डी हो जाता है। तो इस दोनों बात को आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला आपका उनतीस नंबर क्वेश्चन है, कह रहा है कि लाफिंग गैस का रासायनिक नाम क्या है? तो नाइट्रस ऑक्साइड होता है इसका रासायनिक नाम, जबकि कभी कभी इसका फार्मूला भी पूछा जाता है तो एन टू ओ होता है। नाइट्रस ऑक्साइड का फार्मूला क्या होता है? एन टू ओ होता है, और इसको क्या बोलते हैं? Nitrous oxide. ये किस नाम से इसको जानते हैं? तो लाफिंग गैस के नाम से इसको जानते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला आपका क्वेश्चन नंबर तीस है, क्या कह रहा है कि यानी कि विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर कहाँ है? तो विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर है ये वैज्ञानिक के लिए यूज करने का एक जगह है। तो ये क्या है आपका ऑप्शन ए हो जाएगा तिरुवनंतपुरम है, और ये कहाँ पे पड़ता है? तो ये आपका केरल में पड़ता है। कहाँ पे? केरल में पड़ता है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला जो आपका क्वेश्चन है ये क्वेश्चन नंबर इकतीस है, क्या कह रहा है कि गाय के दूध में कि गाय के गाय के दूध में किसके कारण पीलापन होता है? जो गाय का दूध होता है देखिएगा भैंस के कंपैरिजन में थोड़ा सा पीला होता है, तो इसमें कैरोटीन की मात्रा अधिक होता है, जिसके वजह से गाय का दूध थोड़ा पीला होता है और ये बहुत लाभदायक होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला जो आपका क्वेश्चन है यहाँ से ऊपर से देखते हैं, देखिए अगला आपका क्वेश्चन नंबर बत्तीस से फिर शुरू होगा। बत्तीस नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए कह रहा है कि सबसे बड़ा फूल जो ये कौन सा है? तो रिफ्लेसिया जो है आपका सबसे बड़ा फूल है, जबकि सबसे छोटा फूल की बात करें तो वोल्फिया जो है सबसे छोटा फूल होता है, रिफ्लेसिया सबसे बड़ा। तो आपको दोनों याद रखना, बड़ा पूछे तो रिफ्लेसिया और छोटा पूछे तो वोल्फिया हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है आपका क्वेश्चन कह रहा है कि यानी कि सूर्य के प्रकाश में किस रंग का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है? तो सबसे अधिक जो प्रकीर्णन होता है ये आपका बैंगनी रंग का होता है, जबकि सबसे कम पूछे तब किसका हो जाएगा? लाल का हो जाएगा। सबसे कम पूछे तो किसका हो जाएगा? कम पूछे तो आपका लाल का हो जाएगा प्रकीर्णन, ठीक है।
ये दोनों चीज़ आपको यहाँ से याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला जो क्वेश्चन है आपका चौंतीस नंबर कह रहा है कि आरएनए का मुख्य कार्य क्या होता है। तो आरएनए का मुख्य कार्य जो होता है ये प्रोटीन का संश्लेषण करना होता है, यानी कि आरएनए का मुख्य कारण आपका प्रोटीन का संश्लेषण करना होता है। तो ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला जो क्वेश्चन है आपका पैंतीस नंबर का रहा है कि वह सबसे छोटा कण जिसमें उस तत्व के सभी गुण पा यानी कि विद्यमान होते हैं। तो उस तत्व के जो सभी गुण विद्यमान होते हैं वो किसमें होता है, तो एटम में होता है, यानी कि परमाणु में होता है। इसको हम अंग्रेजी में एटम बोलते हैं। एक हम आपका लूसेंट का वीडियो प्रोवाइड किए हैं केमिस्ट्री का, उसको देख लीजिए, बहुत चीज़ आपको क्लियर हो जाएगा, ताकि केमिस्ट्री से जो क्वेश्चन आएगा आपको पकड़ में आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला जो आपका क्वेश्चन है यहाँ पे सिर्फ आप आपके मतलब जो बोर्ड मास के रूल है उसको चेक किया जा रहा है। तो माइनस गुने माइनस क्या होता है, तो प्लस हो जाता है, तो सोलह माइनस सोलह गुने माइनस वन करेंगे तो क्या हो जाएगा, सोलह हो जाएगा, जो बहुत आसान आपका क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन थोड़ा सा अच्छा है, सैंतीस नंबर। देखिए क्या कर रहा है कि दो संख्याओं का मौसम, मौसम बोले तो एच सी एफ, मौसम बोले तो एच सी एफ होता है और लसा बोले तो एल सी एम होता है। क्रमशः कितना दिया तो मौसा आपका बारह दिया और लसा कितना दिया तो ये यानी कि पाँच हज़ार चालीस दिया। यदि संख्या, यदि एक संख्या कितना है एक सौ चौवालीस है तो दूसरा संख्या आपसे पूछा जा रहा है। तो देखिए होता क्या है कि पहली संख्या गुने दूसरी संख्या is equal to में लसा गुने मसा होता है। तो यहाँ पे आप ऐसे लिख लीजिए, पहली संख्या के मान लीजिए कि आप एक्स और दूसरी संख्या के क्या मान लीजिए वाई, और इतना बराबर क्या होता है तो लसा यानी कि एल सी एम गुने में क्या होता है तो एच सी एफ होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आपको एल सी एम भी दिया है, एच सी एफ दिया, पहला संख्या दिया, दूसरा आपको निकालना है। पहला संख्या मतलब एक्स कितना एक सौ चौवालीस दिया है, तो आपको वाई निकालना है, तो वाई बराबर कितना हो जाएगा, तो यहाँ पे देखिए एल सी एम कितना दिया तो आपको पचास और चालीस गुने में कितना हो जाएगा तो बारह, गुने में कितना हो जाएगा बारह जो आपका एच सी एफ दिया, बटे में कितना हो जाएगा तो एक्स जो आपका पहला संख्या दिया कितना एक सौ चौवालीस, तो जब आप यहाँ पे एक सौ चौवालीस लिखिएगा, जब इससे इसको कट कीजिएगा तो कितना हो जाएगा बारह, और जब इसको बारह से कट कीजिएगा तो देखिए जब इसको बारह से कीजिएगा तो बारह चौक अड़तालीस और उसके बाद कितना बचा दो और फिर चार आएगा, तो ये कितना लग जाएगा तो दो चार कितना होगा चौबीस, तो फिर दो से लग जाएगा, एगो जीरो का एगो जीरो हो जाएगा, मतलब चार सौ बीस आपका आंसर हो जाएगा। समझ गए बातों को। तो इसमें आपको ये फार्मूला याद रखना है अच्छे से, क्या फार्मूला कि एक्स गुने वाई is equal to में एल सी एम गुने में एच सी एफ, और एक्स क्या है ये आपका पहला नंबर है और वाई क्या है तो ये आपका दूसरा नंबर है, तो मतलब पहला संख्या गुने दूसरा संख्या is equal to में एल सी एम गुने एच सी एफ, इस पर क्वेश्चन हमेशा एक आता है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला आपको पूछ रहा है कि नौ का माइनस नौ का वर्ग क्या होगा। तो देखिए माइनस नौ का वर्ग पूछ रहा है, मतलब क्या माइनस नौ गुने में माइनस नौ आपको करना है, तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और नौ गुने नौ तो कितना इक्यासी हो जाएगा। आपको मैथ बिल्कुल इसी लेवल के पूछा जाएगा, क्योंकि ऐसा नहीं कि बैंक और सीजीएल के लेवल का आपको मैथ नहीं पूछा जाएगा, जो आपको पूछा जाएगा इसी लेवल, क्योंकि आपके सिलेबस में यही चीज़ें मेंशन है।
अगला देखिए, अगला आपका उनचालीस नंबर क्वेश्चन है, कह रहा है कि बीस प्रतिशत का भिन्न कितना होगा। तो बीस बटा में आप सौ कर दीजिए, जब इसको एक जीरो से एक जीरो काटिए, दो से इसको काटिए तो एक बटा कितना हो जाएगा, तो पाँच हो जाएगा। तो इसका आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला आपका क्वेश्चन है चालीस नंबर, और ये क्वेश्चन थोड़ा सा अच्छा है। देखिए कह रहा है कि एक आदमी एक वस्तु को सत्ताईस पॉइंट पाँच रुपये में मतलब खरीदता है और उसको अट्ठाईस पॉइंट छः रुपये में बेचता है, तो उसको लाभ कितना होगा। तो देखिए लाभ हमेशा जो होता है, लाभ प्रतिशत पूछा जा रहा है, तो लाभ लाभ प्रतिशत बराबर क्या होता है कि आपको मुनाफा कितना हुआ। तो देखिए सत्ताईस पॉइंट पाँच में खरीदा, अट्ठाईस पॉइंट छः में बेचा, मतलब एक पॉइंट एक रुपया का उसको मुनाफा हुआ। कितने पे मुनाफा हुआ, तो हमेशा जिस पे खरीदता है जितना दाम में उस पे मुनाफा निकाला जाता है। खरीदा है कितना में, तो ये सत्ताईस पॉइंट पाँच में खरीदा है, तो सत्ताईस पॉइंट यहाँ पे पाँच कर दीजिए। और यहाँ पे देखिए जब भी इसको परसेंटेज में हमको चेंज करना है प्रतिशत में, तो हंड्रेड से गुना कर देंगे। ई पॉइंट से ई पॉइंट हट गया, मतलब आपके पास कितना बचा, तो ग्यारह सौ, ग्यारह सौ बटे में कितना, तो दो सौ पचहत्तर बचा, ठीक है। अगर आप थोड़ा देर के लिए यहाँ पे मान लीजिए कि अगर ये बारह सौ रहता, ये तीन सौ रहता तो चार सौ होता ना, तो ये लगभग लगभग कितना है, तो चार सौ। जब इसको आप कट कीजिएगा तो चार सौ आ जाएगा। जैसे कि इसको पच्चीस से कट कीजिए, पच्चीस से कट कीजिएगा तो ये कितना आ जाएगा, ग्यारह आ जाएगा, और ये आ जाएगा आपका चार, और फिर इससे ये कट जाएगा, तो मतलब आपके पास कितना बच जाएगा, चार प्रतिशत बच जाएगा। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला जो आपका क्वेश्चन है इसमें थोड़ा सा आपको कैलकुलेशन करना पड़ेगा। अगर ये लास्ट वाला चीज़ आपको नहीं दिख रहा है तो कोई बात नहीं, हम आपको पढ़ के सुनाते हैं। देखिए क्या कह रहा है कि एक व्यापारी की पाँच महीने की कमाई जो है कितना, चौंसठ सौ पैंतीस रुपये, उनहत्तर सौ रुपये, उनहत्तर सौ सत्ताईस रुपये, अड़सठ सौ पचपन रुपये, बहत्तर सौ तीस रुपये और पैंसठ सौ बासठ रुपये थी। कह रहा है कि वह छठे महीने में कितना रुपया कमाएगा ताकि उसका औसत जो है कमाई ये पैंसठ सौ रुपया हो जाए। मतलब एक पाँच महीना तो ही कमा लिया है, कह रहा है छठा महीने में और वो कितना कमा ले ताकि सभी महीना का औसत उसको कितना मिल जाए, तो पैंसठ सौ मिल जाए। तो हम इसमें क्या देख लेते हैं, किस महीना में ज़्यादा कमाए और किस महीना में कम कमाए, ठीक है। जैसे कि इस महीना में आप देखिएगा पहला में तो चौंसठ सौ पैंतीस कमाए, मतलब छठे महीना में इसको इतना कमाना पड़ेगा कि इसको और देना ही पड़ेगा पैंसठ रुपया, तभी नहीं पैंसठ सौ पूरेगा। समझ गए बातों को, क्योंकि ये चौंसठ सौ पैंतीस ही है। तो इसमें आपको मतलब इसको रखना पड़ेगा और कितना रुपया, तो पैंसठ सौ। जबकि आप दूसरे महीना में क्या देख रहे हैं कि उनहत्तर सौ सत्ताईस कमाए हैं, तो इसको पैंसठ सौ से कितना ज़्यादा है, तो चार सौ सत्ताईस ये ज़्यादा है। कितना, चार सौ सत्ताईस ज़्यादा है। इस महीना में पैंसठ सौ से कितना ज़्यादा है, तो तीन सौ पचपन ज़्यादा है। कितना, तीन सौ पचपन ज़्यादा है। इस महीने में कितना ज़्यादा है, तो ये बहत्तर सौ तीस है, मतलब कितना, सात सौ तीस ज़्यादा है। कितना, सात सौ तीस ज़्यादा है। उसके बाद इस महीने में कितना है, तो बासठ आपका ज़्यादा है। कितना, बासठ ज़्यादा है। तो यहाँ पे देखिए इस सबको जोड़ना है आपको, ये तीनों को, और इसको घटाना है। जब इस तीनों को जोड़िएगा तो देखिए इस बासठ से भी पैंसठ को कट करेंगे तो माइनस में तीन बच जाएगा। इस तीन माइनस को इससे कट कर दीजिए, कितना बचेगा चार सौ सत्ताईस है तो चार सौ चौबीस बच जाएगा। तब यहाँ पे जोड़ लीजिए चार सौ आपका चौबीस, उसके बाद तीन सौ कितना पचपन, उसके बाद कितना तो सात सौ तीस, इसको जोड़िए कितना बचा आपका नौ, और उसके बाद ये कितना बचेगा तो ये दस के जीरो हाथ में एक, और उसके बाद ये बच जाएगा आपका सात सात चौदह, और एक कितना हो जाएगा तो आपका पंद्रह हो जाएगा। कितना हो जाएगा देखिए चार तीन सात और सात चौदह और एक पंद्रह, तो मतलब पंद्रह सौ नौ रुपया तो इसको इधर से ही आ जाएगा और एक्स्ट्रा पैंसठ सौ पुराने में। तो छठे महीने में और कितना कमाना पड़ेगा, तो इसमें से आप क्या कीजिए पैंसठ सौ माइनस में क्या कर दीजिए तो पंद्रह सौ नौ कर दीजिए। तो देखिए यहाँ पे दस में से नौ घटाइएगा तो एक, उसके बाद यहाँ पे आपका नौ आ जाएगा, यहाँ पे आपका चार बचा और दस इधर ले लीजिएगा तो कितना हो चौदह, चौदह में से जब पाँच जाएगा तो ये भी कितना हो जाएगा नौ, और ये कितना हो जाएगा पाँच में से एक जाएगा तो चार, मतलब उनचास सौ इक्यावन रुपया आपको और कमाना पड़ेगा छठे महीने में, तब आपका सभी महीना का औसत पैंसठ सौ पुर जाएगा। चलिए हम लोग ऑप्शन देखते हैं ये कहाँ पे है। अब हम लोग को नीचे आना पड़ेगा। देखिए तो अभी हम लोग क्या निकाले कि उनचास सौ इक्यावन, तो देखिए ऑप्शन नंबर सी में आपको कितना है तो उनचास सौ इक्यावन है, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा सी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, अगला आपका बयालीस नंबर क्वेश्चन है। क्या कह रहा है कि सात हज़ार रुपये पर यानी कि पचास बटा तीन प्रतिशत की दर से नौ महीने के लिए आपका साधारण ब्याज निकालना है। तो ब्याज बराबर क्या होता है, तो सबसे पहले हम यहाँ थोड़ा सा स्पेस ले लेते हैं। ठीक है, देखिए इधर ही कर लेते हैं, आपको क्वेश्चन तो पता चलिएगा, यहाँ पे मैं लिखने के लिए थोड़ा इधर किया। तो ब्याज बराबर क्या होता है, मूलधन गुने समय गुने दर बटा में सौ। ठीक है, लेकिन एक बात आपको ध्यान रखना, जो समय लेते हैं ये वर्ष में लेते हैं, तो ब्याज यहाँ पे क्या हो जाएगा, मूलधन कितना था आपका तो सात हज़ार था। ठीक है, मूलधन गुने में यानी कि ब्याज बराबर मूलधन गुने में समय, समय कितना था तो नौ महीना, और दर कितना था तो पचास बटा में यहाँ पे तीन हो जाएगा। ठीक है, और यहाँ पे एगो सौ भी आएगा क्योंकि यहाँ परसेंटेज लगा हुआ था। उसके बाद ये नौ महीना है तो हमको अगर साल में इसको लेना है तो बारह से भाग दे देंगे तो कितना हो जाएगा, एक साल के मतलब ये साल में कन्वर्ट हो जाएगा। महीना को अगर मान ले कितना भी महीना है उसको हम बारह से भाग देते तो उस साल में कन्वर्ट हो जाता है। यहाँ से इसको कट कीजिए, जब इसको काटिएगा तो कितना बचेगा, ये दो बचेगा। जब इस तीन से इसको काटिएगा तो ये तीन बचेगा, और तीन से जब इसको काटिएगा तो ये कितना बचेगा तो ये चार बचेगा। ये कितना हो गया, आठ हो गया। जब इस आठ से इसको काटिएगा तो आपको कितना मिल जाएगा, सात सौ पचास मतलब इसको देख लीजिए एक मिनट काट ही देते हैं। देखिए यहाँ पे कितना है तो सात तीन को जीरो है यहाँ पे, और इसको किससे आपको काटना है तो आठ से काटना है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे जब आठ से इसको काटेंगे तो अठी अठी कितना हो जाएगा तो आपका चौंसठ हो जाएगा। यहाँ पे कितना बच जाएगा छः, और जीरो एक और उतारिएगा तो आठ सत्ते अब कितना हो जाएगा, आठ सत्ते छप्पन हो जाएगा, और यहाँ पे आपका चार हो गया, एगो जीरो उतारिए तो पाँच हो जाएगा। तो मतलब कितना आ गया आपका आंसर आठ सौ पचहत्तर आ गया। देखिए ऑप्शन में कौन सा में अवेलेबल है, तो आठ सौ पचहत्तर जो है आपका ऑप्शन नंबर सी में है। ठीक है, तो क्वेश्चन का आंसर कौन हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, अगला आपका तैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, ठीक है। देखिए आपका तैंतालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि बारह किसान एक खेत को बीस घंटे में जोत सकता है, ठीक है। तो कितने किसान इस काम को पंद्रह घंटे में कर सकते हैं। तो सबसे पहले बात क्या है, तो आपका बारह, यहाँ पे क्या करना है आपको बारह गुने में बीस करना है, ठीक है। Is equal to में क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे जो आपका है पंद्रह, मतलब जो पंद्रह किसान, मतलब किसान कितना है आपसे पूछा जा रहा है, घंटा कितना है पंद्रह, तो एक किसान पंद्रह घंटा काम करेगा तो ये काम पूरा हो जाएगा। तो ये आप पंद्रह को यहाँ लेकर के आ जाइए, जब यहाँ लाइएगा पंद्रह को तो यहाँ से खत्म हो जाएगा। इसको जब काटिएगा तो ये आपको चार और ये आपको तीन देगा, जब इसको तीन से काटिएगा तो ये आपको चार देगा। मतलब कितना किसान, तो सोलह किसान जो है, जैसे कि आपको यहाँ पे था कि बारह किसान मिल करके बीस घंटे में किसी खेत को जोत देता था, तो अब जो है मतलब सोलह किसान मिल करके पंद्रह घंटे में किसी खेत को जोत देगा। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। एक फार्मूला आप यहाँ से याद रखिएगा, जैसे कि आपका एम वन जैसे कि कितना आदमी है, उसके बाद क्या होता है कि डी वन डे कितना है, उसके बाद आवर टाइम कितना है, उसके बाद इफिशियंसी मतलब कितना है, उसके बाद बटे में वर्क होता है, वर्क डब्ल्यू वन। उसी तरह से आगे आपका एम टू इंटू में डी टू इंटू में एच टू इंटू में इफिशियंसी टू बटे में क्या होता है तो डब्ल्यू टू। अब यहाँ पे इसमें देखिए जो चीज़ें रहेगा उसको यूज करना है, न रहेगा उसको हटा देना है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें आदमी दिया था, ठीक है, और उसके बाद आवर दिया था, तो ये दोनों के लिए, और डे नहीं दिया था इसको हटा दिए, क्षमता नहीं दिया था तो इसको भी हटा दिए, और वर्क दोनों में समान था तो इसीलिए इसके जगह एक आ गया, तो इसीलिए इक्वेशन डायरेक्ट सीधा बन गया। समझ गए बातों को। तो क्वेश्चन का आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला आपका चवालीस नंबर क्वेश्चन है, क्या कह रहा है कि आदित्य को 400 मीटर की दूरी तय करने के लिए उसको कितना समय लगेगा, जबकि उसका जो चाल है मतलब स्पीड जो है 20 किलोमीटर प्रति घंटा है। तो आप देखिए यहाँ पे क्या होता है कि जैसे कि आपका चाल बराबर क्या होता है, चाल बराबर दूरी, दूरी बटा में क्या होता है तो टाइम यानी कि समय होता है। तो टाइम निकालना है, ठीक है, दूरी दिया और चाल भी दिया, तो टाइम यहाँ पे हम देख ले, टाइम को टी से लिख लेते हैं। दूरी कितना दिया है तो 400 मीटर दिया है, और चाल कितना दिया है तो ये दिया है आपका 20 किलोमीटर। लेकिन जब इसको आप दूरी को मतलब यहाँ पे जो टाइम मिनट में पूछ रहा है तो पहले हम घंटा में निकाल लेते फिर 60 से गुना कर लेंगे। तो देखिए जब भी यहाँ पे ये दूरी दिया है तो मतलब क्या ये मीटर में दिया है, तो आपको यहाँ पे एक हज़ार से गुना करना भाग देना पड़ेगा, तब ये किस में कन्वर्ट हो गया तो ये आपका किलोमीटर में कन्वर्ट हो गया। अब ये जो हमारा टाइम आएगा घंटा में आएगा, तो अब हम इसको अगर 60 से गुना कर लेंगे तब हमारा मिनट में टाइम आ जाएगा। समझ गए बातों को। देखिए हम पहले क्या किए कि ये 400 मीटर दिया था दूरी, इसको 20 से डिवाइड किए, लेकिन ये 400 जो है यहाँ पे किलोमीटर पर आवर में दिया है, तो ये 400 को मीटर में कन्वर्ट कर मतलब किलोमीटर में कन्वर्ट करने के लिए 1000 से भाग दिए। समझ गए बातों को। उसके बाद जो हमारा टाइम आ गया ये किस में आएगा तो घंटा में आएगा, लेकिन हमें सभी ऑप्शन मिनट में दिया है तो 60 से गुना करेंगे तो वो मिनट में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इसको आप कट कीजिए, तो देखिए ऊपर में आपका ये तीन गो जीरो मिला तो तीन गो जीरो से ये तीन को खत्म हो गया। उसके बाद यहाँ पे क्या है बीस है, जब इसको इससे काटिएगा तो कितना मिल जाएगा पाँच मिल जाएगा। मतलब क्या आपको कितना मिनट आ जाएगा तो छः बटा में पाँच मिनट। तो छः बटा पाँच को क्या लिख सकते हैं यानी कि एक, और इसको छः बटा पाँच को क्या लिख सकते हैं तो एक एक बटा में पाँच लिख सकते हैं मिनट। तो आंसर आपका कौन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। समझ गए बातों को। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला आपका मतलब पैंतालीस नंबर क्वेश्चन है। क्या कह रहा है कि जैसे कि यहाँ 3.2 इतना प्रतिशत पाँच सौ के, फिर आपको ये निकालना, बस आपको गुना करना है और यहाँ पे आपको व्हाट के जगह एक्स रख लीजिए, ठीक है, तो ये आपको निकल जाएगा। तो देखिए जैसे कि यहाँ पे आप क्या कीजिए कि यहाँ पे सौ के बदले नीचे दो गो जीरो आएगा, एगो पॉइंट हो तो तीन गो जीरो आ जाएगा। तो हम एक ही बार में लिख लेते हैं बत्तीस बटे में कितना, तो तीन गो जीरो गुने में कितना है तो आपका पाँच सौ है, ठीक है। उसके बाद फिर से गुने में कितना है तो ये आपका आ, मतलब चौबीस और बटे में ये भी तीन गो जीरो नीचे में आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपका निकालना है क्या, तो एक्स यहाँ कर लीजिए, इसके बदले कितना है तो दो सौ आपका अट्ठासी है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे ये पाँच सौ है, जब इसको काटेंगे तो ये कितना बचेगा दो, और इस दो से इसको काटेंगे तो कितना हो जाएगा सोलह हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए जब सोलह गुने में आप इतना कीजिएगा तो आपको यहाँ पे तीन सौ चौरासी आ जाएगा, कितना तीन सौ चौरासी। तो अब आपको एक्स निकालना है तो एक्स इजकल टू ये थोड़ा सा आप गुना सोलह गुने में चौबीस कर लीजिएगा, ठीक है, कोई दिक्कत आपको नहीं होगा। उसके बाद यहाँ पे कितना आ जाएगा तो यहाँ पे आ जाएगा आपका दो सौ अट्ठासी और ये तीन गो जीरो अब ऊपर में चला जाएगा तो यहाँ पे आपका तीन गो जीरो लग जाएगा और नीचे में कितना हो जाएगा तो तीन सौ चौरासी हो जाएगा। जब आप इसको कट करिएगा ना तो आपको सात सौ पचास आ जाएगा, ठीक है। आप कॉपी में इतना काम आप खुद भी कर सकते हैं। जैसे कि इसको सबसे पहले देखिए दो से आप काटिएगा तो कितना एक सौ चौवालीस आ गया, फिर जब इसको दो से काटिएगा तो कितना आपका उन्नीस एक सौ बिरानवे आ जाएगा, ठीक है। जब इसको फिर से दो से काटिएगा तो कितना बहत्तर हो जाएगा, इसको दो से काटिएगा तो ये कितना आ जाएगा आपका, मतलब ये छियानवे आ जाएगा। और जब इसको चौबीस से काटिएगा तो ये तीन बटा में चार आ जाएगा। लेकिन अब यहाँ पे तीन पे कितना हो जाएगा, तीन गो जीरो भी हो जाएगा, तो तीन गो जीरो को मतलब आप यहाँ पे आपके पास तीन हज़ार बच गया, तीन हज़ार को जो चार से भाग देंगे तो सात सौ पचासी बचेगा ना। तो इस तरीके से आप काटना थोड़ा सीखिए, ठीक है। अगला देखिए, अगला आपका छियालीस नंबर क्वेश्चन है। अब मैथ खत्म हो गया, ये रीजनिंग से क्वेश्चन आ गया। देखिए रीजनिंग से आपको कंपेरिजन करके भी क्वेश्चन आता है, जैसे कि यानी कि जिस प्रकार मधुमेह का संबंध इंसुलिन से है, मतलब मधुमेह एक बीमारी है जो इंसुलिन के कमी हो जाता है शरीर में, उसके वजह से हो जाता है। तो उसी प्रकार से आपसे पूछा जा रहा है एनीमिया का संबंध किससे है, तो जब शरीर में आयरन का कमी होता है तो एनीमिया नामक बीमारी हो जाता है। तो चलिए हम आपको ऑप्शन दिखा देते हैं। देखिए यहाँ पे देखिए तो इस क्वेश्चन का आंसर आपका कौन हो जाएगा, तो ऑप्शन आपका बी हो जाएगा कि एने एनीमिया जो होता है ये आयरन की कमी से होता है। यहाँ पे देखिए आपका सैंतालीस नंबर क्वेश्चन जो है क्या कह रहा है कि यहाँ पे क्या फिल किया जाए। तो देखिए यहाँ बासठ से एक सौ बासठ से क्या जा रहा है अस्सी, मतलब अठारह, यहाँ पे भी अठारह बढ़ रहा है, यहाँ भी अठारह, मतलब यहाँ भी अठारह और यहाँ भी अठारह बढ़ेगा। तो आप क्या कीजिए दो सौ चौंतीस में अठारह को जोड़ दीजिए। जब अठारह को जोड़िएगा तो आठ चार बारह को दो, हाथ में एक और तीन एक चार, तो ये कितना हो जाएगा आपका पाँच हो जाएगा और एक तो दो सौ बावन आपका आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन कौन हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला जो आपका क्वेश्चन है अड़तालीस नंबर, ये क्या कह रहा है कि नीचे दी गई श्रृंखला में आने वाली अगली संख्या कौन सा होगा। तो देखिए यहाँ सबसे पहले क्या जोड़ा जा रहा है, तो यहाँ पे तीन, उसके बाद क्या जोड़ा जा रहा है तो पाँच, उसके बाद सात, उसी तरह से यहाँ नौ, यहाँ ग्यारह, यहाँ तेरह, यहाँ पंद्रह, यहाँ सत्रह, तो यहाँ क्या जोड़ा जाएगा उन्नीस। तो ठीक है, तो यहाँ पे आप तिरासी में क्या जोड़ लीजिए उन्नीस जोड़ लीजिए। अब इसको जोड़िएगा तो नौ तीन बारह के दो, हाथ में एक और नौ और एक दस, तो आंसर क्या हो जाएगा आपका एक सौ दो हो जाएगा। तो इस तरह से आपका रीजनिंग आएगा, ठीक है। तो आप जो सेट खाली जो चालीस हुए ना, इसको आप अच्छे से देख लीजिएगा, आपका तैयारी बिल्कुल बहुत बेहतरीन हो जाएगा, क्योंकि हम सब में आपको एक्सप्लेनेशन के साथ ही दे रहे हैं। अगला देखिए उनचास नंबर है आपका, निम्नलिखित चार युग्मों में से तीन आपका इसमें युग्म जो है एक समान है, जबकि एक युग्म इसमें से असमान है, डिफरेंस है, उसको आपको चुनना है। तो देखिए यहाँ पे साठ है, यहाँ पे बारह है, जब इससे इसमें भाग दीजिएगा तो आपको कितना पाँच मिलेगा। उसी तरह से जब इससे इसमें भाग दीजिएगा तभी भी आपको पाँच मिलेगा, इससे इसमें भाग दीजिएगा तभी पाँच मिलेगा, लेकिन जब पच्चीस से सौ में भाग दीजिएगा तो आपको चार मिलेगा। तो यही ऑप्शन आपका डिफरेंस है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला आपका पचास नंबर क्वेश्चन है और इस सेट के लिए आज लास्ट क्वेश्चन है। देखिए आपको एग्जाम में भी ऐसे ही पचास क्वेश्चन ही आएगा। देखिए पचास नंबर क्वेश्चन है कि उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे पद से उसी प्रकार संबंधित है जैसा कि आपका दूसरा पद जो है पहले से संबंधित है। तो इसका देखिए यहाँ पे सड़सठ इसको पुराना है, तो चार के जब आप क्यूब करते हैं और तीन जोड़ते हैं, ठीक है, मतलब आप चार का क्यूब करना है और तीन जोड़ना है, चार का क्यूब कितना होता है चौंसठ, और इसमें तीन जोड़िएगा तो कितना हो जाएगा सड़सठ हो जाएगा, ठीक है। उसी तरह से आपको आठ के क्यूब करना है, इसमें तीन जोड़ना है, तो आठ के जब क्यूब कीजिएगा तीन जोड़िएगा तो आठ का क्यूब कितना होता है तो आपका पाँच सौ बारह होता है, प्लस में तीन जोड़िएगा तो कितना हो जाएगा पाँच सौ पंद्रह हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। तो दोस्तों ये आपका पूरा का पूरा सिलेबस के साथ हम आपको पचास क्वेश्चन इसमें करवा दिए। आपको ये सेट बहुत अच्छा लगा होगा। इसमें हम आपको कितने सेट कराने वाले, तो पूरे के पूरे चालीस सेट कराने वाले, लेकिन एक कंडीशन है, आप थोड़ा लाइक करेंगे, ठीक है, और अच्छा लगा तो कमेंट करके बताएंगे और अपने दोस्तों के साथ थोड़ा शेयर करेंगे। आपको कितना जल्दी ये चालीस सेट चाहिए ये आपको एक बार कमेंट बॉक्स में बताइएगा, हम पूरे के पूरे सेट आपको करा करके अच्छे से दे देंगे। अगर ये बुक खत्म हो जाएगा फिर आपका डिमांड होगा तो हम दूसरा भी आपको कराएंगे, लेकिन अभी जो मार्केट में सबसे अच्छा बुक था वो यही था, इसीलिए हम ये बुक लेकर के आए। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thanks for watching, okay bye, जय हिंद दोस्तों।